हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। ये देखिए मैंने बनाया है डिज़र्ट, वो भी गाजर का हलवा का, इतना ज़्यादा बेहतरीन, इतना स्वादिष्ट कि पूछिए मत। आप एक बार बनाएंगे फ्रेंड तो आपका हर बार मन करेगा बना के खाने का। इतनी ज़्यादा ये डिलीशियस एकदम स्वादिष्ट हमारी मिठाई की डिज़र्ट रेसिपी है कि पूछिए मत। इसको बनाना भी एकदम आसान है फ्रेंड। तो देख सकते हैं मैं आप निकाल के आपको दिखा रही हूँ, डबल फ्लेवर का ये फ्लेवर है। इसको कैसे बनाते हैं चलिए मैं आपको बताती हूँ। हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम, welcome to Sana blog. Sana blog में आपका स्वागत है। आज आपकी सना एक नई रेसिपी लाई है। वो रेसिपी कौन सी है चलिए आपको दिखाते हैं, और उसको कैसे झटपट बनाते हैं वो भी चलिए बताते हैं। तो फ्रेंड, गाजर की मिठाई बनाने के लिए मैंने गाजर एक किलो ले लिया है। उसको अच्छे से मैंने ग्रेट कर लिया है फ्रेंड। मैंने बारीक भी इसको ग्रेट किया है और थोड़ा सा बड़ा चॉप्स किया है। आप देख सकते हैं इससे जल्दी गाजर हमारी बन के रेडी हो जाती है, हलवा या मिठाई। अब मैं कढ़ाई में गैस पे कढ़ाई चढ़ा रही हूँ, उसमें मैंने घी डाल दिया है। देख सकते हैं बड़े चम्मच से मैंने घी डाला है, तो हमारा घी अच्छे से मेल्ट हो गया है। फ्रेंड, मेल्ट होने के बाद मैं अब इसमें ऐड करने जाऊंगी गाजर। अपना मैंने ग्रेट किया हुआ गाजर इसमें ऐड कर देना है। आप देख सकते हैं सारा मुझे इसमें गाजर ऐड कर देना है फ्रेंड। अब इसको कम से कम फ्रेंड मुझे 10 मिनट तक इसको अच्छे से इसमें भूनना है, ताकि हमारा घी का फ्लेवर अच्छे से इसमें हलवा में आ जाए, मिठाई में। तो आप देख सकते हैं मैं नीचे ऊपर से करके अच्छे से इसको भून लेना है। ऐसे हमारा बन के एकदम मिठाई बन के मस्त तैयार होगा, रेडी एकदम स्वादिष्ट। फ्रेंड, इसको विंटर में बनाइए, इतनी स्वादिष्ट मिठाई बन के रेडी होती है कि पूछिए मत। डबल फ्लेवर का इसमें स्वाद भी आता है फ्रेंड। एक बार अगर फ्रेंड इसको बनाएंगे तो आपका बार बार मन करेगा बनाने का। तो आप देख सकते हैं मैंने इसको 10 मिनट तक इसको देसी घी में अच्छे से इसको भूना है ताकि इसका फ्लेवर अच्छा आए। तो देख सकते हैं हमने भून लिया है। अब इसमें हमें दूध ऐड करना है फ्रेंड। कम से कम हमको आधा लीटर इसमें दूध मुझे ऐड करना है। फुल मिल्क इसमें दूध हमको ऐड करना है। आप चाहते हो तो कच्चा दूध भी ले सकते हैं फ्रेंड, या आप पका भी ले सकते हैं। तो फिर मैंने पका हुआ दूध लिया है, मलाई के साथ है ये, क्योंकि हमें इसमें मावा या खोआ या मिल्क पाउडर कुछ नहीं ऐड करना है। तो आप देख सकते हैं इसको अच्छे से हमें हाई फ्लेम पे इसको पकाना है तब तक जब तक कि इस बॉयल थोड़ा ना हो जाए। तो आप देख सकते हैं हाई फ्लेम पे इसको करने के बाद फ्रेंड अच्छे से पका लेना है, ताकि हम इसको लगातार फ्रेंड चलाते रहना है। अगर लगातार चलाते रहेंगे तो हमारा गाजर की रेसिपी जल्दी तैयार होगी फ्रेंड, और जो नीचे से लगेगा भी नहीं। इसको बनाना एकदम आसान है। इसको करने के बाद फ्रेंड थोड़ा सा मीडियम आंच कर सकते हैं आप।
मीडियम या हाई फ्लेम पे आप रख दीजिए। मैंने एक कप चीनी इसमें ऐड की है। आप अपना मीठा अपने हिसाब से रख सकते हैं। अगर आप ज़्यादा मीठा खाते हैं तो आप डेढ़ कप भी चीनी ऐड कर सकते हैं। मैंने एक कप चीनी इसमें ऐड किया है। अभी हमारा गाजर अगर चीनी जाने के बाद फ्रेंड थोड़ा सा पानी है, ये चीनी हमारी छोड़ती है, तब तक हम अपनी रबड़ी तैयार करने जा रहे हैं। तो मैंने गैस पे मैंने भगोना रख दिया है फ्रेंड, देख सकते हैं उसमें मैं थोड़ा सा पानी रखी हूँ, इसलिए डाली हूँ ताकि हमारा रबड़ी नीचे से लगे ना। अब मैं इसमें दूध ऐड करने जा रही हूँ। मुझे इसमें कम से कम 500 ग्राम इसमें भी दूध ऐड करना है, तभी हमारी रबड़ी बन के बढ़िया इंस्टेंट अच्छी रबड़ी तैयार होगी। तो इसको हम कम से कम इसको बॉयल करना है, अच्छे से ये बॉयल हो। आप देख सकते हैं हमारा दूध अच्छे से बॉयल हो जाएगा। तो अब मैं इस स्टेप पर चीनी ऐड करना है। मैंने पाँच बड़े चम्मच चीनी ऐड किया है इसमें। आप थोड़ा कम बेसी रख सकते हैं अपने हिसाब से। मैंने तीन ब्रेड के स्लाइस ले ली है। इसका ब्राउन भाग मुझे फ्रेंड निकाल लेना है। आप देख सकते हैं, अगर आपकी बड़ी स्लाइस हो तो आप आप तीन चार रख सकते हैं। तो मैंने चारों भाग को ऐसे करके काट लिया है फ्रेंड, आप देख सकते हैं। अब मुझे ग्राइंडर जार लेना है। इसका अच्छे से मुझे इसका फाइन पाउडर की तरह बना लेना है। देख लीजिए मैंने ग्राइंडर जैसे फाइन पाउडर बना लिया है। अब देख सकते हैं हमारा दूध बॉयल हो गया है। अभी इस स्टेज पे हमको अपना ब्रेड डाल देना है ताकि हमारी रबड़ी जल्दी बन के रेडी हो जाए। उसको अच्छे से चलाते रहना है। ये हमारी इंस्टेंट रबड़ी है फ्रेंड, ये बन के काफ़ी जल्दी तैयार होती है। इसमें मैं आधा कप मैंने मिल्क पाउडर ऐड कर रही हूँ। आप चाहते हैं तो स्किप भी कर सकते हैं फ्रेंड। ये आप चाहते हैं तो दस वाला एक पैकेट आता है, वो आप डालिए, तभी हमारे इसके डालने से हमारा फ्लेवर काफ़ी अच्छा रबड़ी आएगा और हमारी रबड़ी भी जल्दी बन के तैयार होगी। तब तक हम अपना गाजर की रेसिपी देख सकते हैं। हमारा गाजर अब अच्छे से एब्जॉर्ब कर लिया है चीनी को। अब मैं सूख गया इसका पानी या दूध, तो हमारा गाजर रेडी हो गया है गाजर का हलवा। इसको थोड़ा हम मीडियम आंच पे अभी और थोड़ा रखेंगे ताकि अच्छे से हो जाए। अब ये लास्ट स्टेज पे मैं छोटी इलायची पीसी हुई इसको रख डाल रही हूँ। ये लास्ट में डालने से फ्रेंड होता है अच्छा फ्लेवर आता है और इसका खुशबू लंबे समय तक रहती है आखिरी में डालने पर। तो हमारा पानी और दूध दोनों अच्छे से सोख लिया है चीनी का और हमारा हलवा एकदम सूख गया है। अब इसको बंद कर देती हूँ गैस के फ्लेम को। तो आप देख रहे हैं हमारा रबड़ी भी तैयार हो गया है, अच्छे से बॉयल हो गया हमारा रबड़ी। इसको हमें इसकी कंटेंसी इतनी रखनी है फ्रेंड, देख सकते हैं उसमें मैं थोड़ा सा इलायची पाउडर डाला है मैंने। इसको कम से कम इतनी इसकी कंटेंसी रखनी है, ज़्यादा हमारी पतली ना हो ना ज़्यादा गाढ़ी हो।
तो हमारी रबड़िया बन के रेडी हो गई है। मैं आपको दिखा रही हूँ, देख सकते हैं। इतना इसका कंटेंसी रखना है ताकि हमारी रबड़ी अगर ठंडी होती है तो और भी गाढ़ी होती है, आप जान सकते हैं। इतना रखना है आपको। अब मैं आपको सर्व करके दिखा रही हूँ। तो फ्रेंड, मैंने गाजर को ले लिया है, अच्छे से उसको मैं इवन फैला लेना है चम्मच से लेयर की तरह, ऐसे करके हमको फैला लेना है फ्रेंड। और दूसरा लेयर भी लगा दिया है मैंने। जो रबड़ी का था मैंने उसको भी अच्छे से उसमें फैला लेना इवन करके, आप देख सकते हैं। पूरा अच्छे से हमें पूरा फैला लेना है ताकि इसका डबल फ्लेवर आता है फ्रेंड, और खाने में भी बहुत अच्छा स्वादिष्ट आता है। देख सकते हैं मैंने अच्छे से इसको लगा दिया है। अगर आपके पास कोई भी ड्राई फ्रूट हो तो आप वो लगाइए। आपके पास पिस्ता, बादाम, काजू कुछ भी हो तो मैं बादाम से इसकी गार्निश कर रही हूँ। तो देख सकते हैं हमारा गाजर की रेसिपी मिठाई एकदम मस्त तैयार हो गई है। आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी? आई होप अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए, कमेंट करिए, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। और अब बनाइए, अपना अनुभव हमें बताइए कि आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी। देख सकते हैं और अच्छे अच्छे कमेंट करिए। तो देख सकते हैं मैं आपको निकाल के दिखा रही हूँ। है डबल लेयर, कितना मस्त एकदम स्वादिष्ट गाजर की मिठाई कि आपका देखते ही मन कर देगा फ्रेंड बनाने का। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।